दोस्तो 15 अगस्त को बोलिवुड की तीन बड़ी फिल्मों में से कौन करेगी सबसे ज़्यादा कमाई फिल्म इस्तिरी टू ने 50% स्कीन पर कबजा कर लिया है जबकि खेल खेल में और वैदा ये दोनों फिल्म बाकी की बची हुई 50% स्कीन में आईगी और किस फिल्म के कितने एडवांस चिकेट बिख चुके हैं और कौन सी फिल्म रहा गई है पीछे तो बात करेंगे इस वीडियो में इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओन कर लिजे एकॉर्डिंग टू दा रिबोर्ट ओफ सैक निल्क इस्तिरी टू फिल्म फिल्म फिलाल एडवांस बगिंग की रेस में सबसे आगे चल रही है इस्तिरी टू फिल्म के एक लाग 36,000 टिकट एडवांस में बिख चुके हैं इनकी कमाई जोड़े तो फिलाल तक स्तिरी टू फिल्म ने 4.45 करोड की एडवांस कमाई कर लिए। इससे ही अंदाजा लगता है कि ये हुरर कोमेडी फिल्म स्तिरी टू ओपनिंग डे पर ही तकड़ी कमाई करने वाली है। इसके बाद जोन अबरहाम की फिल्म वेदा इसने अभी तक 6300 से ज़्यादा एडवांस चिकट बेज दिये हैं जिनकी कमाई देखे तो 19 लाग से ज़्यादा बैठती है। और अक्से कुमार की फिल्म खेल-खेल में इस फिल्म ने अभी तक 2300 से ज़्यादा टिकट ही बेचे हैं इनकी कमाई जोड़े तो 9.8 लाग की कमाई बैठती है। तीनों फिल्मों में से इस तरी टूस सबसे आगे चल रही है। बाकी देखते हैं कौनसी फिल्म बॉक्स ऑफ इसवर रिलीज होने के बाद धमागा मचा दिये और कौनसी फिल्म सबसे ज़्यादा कमाई करके अपना नाम कमा दिये। दोस्तों इस वीडियो को संस्क्राइब करके बेल आइकन को ओन कर लिजिए। थैंक यू